देश के सबसे बड़े सेक्स स्केंडल में 32 साल तक कैसे बचते रहे दरिंदे सौ लड़कियों से गैंग रेप, छे ने तो अपनी जान दे दी, फोटो से कैसे शिकार को फसाया जाता था पुलिस की चूक या कहें तब की चाला की, कैसे दरिंदों को बचाती रही नमस्कार में ललित 32 साल पहले हुए सेक्स स्केंडल के 6 दोशियों को, अदालत ने 20 अगस्त मंगलवार को उम्रकैत की सजा के साथ-साथ 55 लाग का जुर्माना लगाया, इन रसूखदार दरिंदों के नाम जान लीजे, 54 साल का नफीश चिष्टी, नसीब और फटारजन, सलीम चिष्टी, एकबाल भाटी, सोहिल गनी, सायद जमीर हुसैन, इन्हें पूरी जिंदीगी जेल में काटनी हैं, जब इन जलादों ने बदनामी के डर से अपनी जान दे दी, तक कालीन सरकार ने ये केस, CIDCB को सौपा था, मामने में 13 आरूपी थे, 4 सजा भुगत चुके हैं, 4 को हाई कोट दोशमुक्त कर चुका है, एक नतीस साल पहले केस के ट्रायल्स के दौरां सुसाइट कर लिया था, दो आरूपियों पर लड़के से कुकरम का केस भी चला, इनमें एक सजा भुगत चुका है, एक पर केस चल रहा है, एक आरूपी फरार है, 6 पर फैसला आ जाया है, इस ब्लैक मेल कांट पर एक फिल्म भी बनी, इस केस में 104 लोगों ने गवाही दी, और तीन पीड़ताएं अपने बयान पर आखिर तक डटी रही, सल्यूट, कोट ने 208 पेज का फैसला सुनाया, इंदर इंदों में इश्रत अली, अन्वर चिष्टी, मुईजुला, पुत्तन इलाहबादी, शमसुद्दीन और मारडोना, 2003 मेंने सजा हुई थी, ये सबी रहा हो चुके हैं, इनकी सजा को सुप्री सजा सुनाई थी, 2013 में भुक्ती हुई सजा पर हाई कोट ने से रहा कर दिया, इस तरह नौ आरोपियों को तो पहले ही सजा सुनाई जा चुकी है, एक को अपने किये पर इतनी शर्म आई, पुर्शुत्तम उर्फ बबली, इसने 1994 में केस चलने के दौरां सुसाइट कर लिय जहूर चिष्टी पर कोकर्म का केस चला, संत्यानवे में उसे रहा कर दिया गया, मंगलवार को जिन 6 को सजा सुनाई गई है, उसमें सोहेल गनी, नफीश चिष्टी, जमीर है, सलीम चिष्टी है, एकबाल भाटी, टारजन है, इस पूरे मामले का एक आरोपी, अलमास महरा अब ही भी फरार है और रेट कॉर्नर नोटिस उसको लेकर जारी किया गया है, जिन्हें सजा सुनाई गई है सालों से जेल में है, इस पूरे मामले का खुलासा तब हुआ था, कैसे निकला था ये, यह दरसल एक फोटो लैब से निकला, तब रील को लैब में डेवलप करव फोटो जिसके भी हाथ में लगी, उसने भी उन लड़कियों को ब्लैक मेल करना शुरू कर दिया, इसके चलते कॉलेज की छे लड़कियों ने सोसाइड कर लिया, इस समय से गवाओं की तल्भी हो रही थी, गवाँ नहीं पहुँच रहे थे, जिनमें वो महिलाएं भी थी जिनके साथ ये अपराग घटेत हुआ, च्योंकि वो मीडिया की बार-बार सुर्खियां बन रहा था तो स्रीमान, ततकालीन, पुलिस अदिक्चक महोदय गन द्वारा बराबर टीम का फॉलो अप करते हुए, मेरे को निर्देशित किया गया, तो मैंने फिर एक चेलेंज क साथ आरूपी, नफीस चिष्टी, जो ततकालीन यूद कॉंगरस का वाइस प्रेसिडेंट था, अनवर चिष्टी, ये यूद कॉंगरस का जॉइंट सेक्रेटरी था, इकबाल भाटी, सलीम चिष्टी, सोहेल गनी, जमीर, अलमास और नसीम, इस मामने में फरार चल रहे थ साथों ने पुलिस की लापरवाही का फायदा उठाया, आरूपियों को अच्छे से पता था कि हर आरूपी की गिरफतारी के बाद पुलिस नई चार्शीट पेश करेगी, कोर्ट महलग से ट्राइल चलेगा, इस में ध्यान में रखते हुए नफीस, अनवर, इकबाल, सलीम इनने लंबे अंतराल के बाद पुलिस के सामने सरिंडर किया, 2003 में नफीस और नसीम को इलहाबाद और दिली से पकड़ा गया, 2004 में दोनों के खिलाफ चार्शीट पेश हुई, ट्राइल शुरू हुआ, 2005 तक 52 गवाहों के बयान भी हो गए, लेकिन तभी एक और आरूपी इकबाल को मंबई से गिरफतार कर लिया गया, इस गिरफतारी के बाद नफीस और नसीम का ट्राइल रोक दिया गया, यही वो चूख है दरसल, इकबाल की गिरफतारी के बाद कोट में एक और चार शीट पेश की गई, अब नफीस नसीम इकबाल के खिलाफ ट्राइल शुर जमीर अगरिन जमानत मिलने के बाद विदेश से हाँ आया था 2001 में उसे बाकादा अमेरिका की नागरिकता भी हासल हो चुकी थी फिर एक बाद ट्राइल रुख दिया गया जब कोई नई गिरफ्तारी होती ट्राइल रुख जाता सलीम और जमीर के खिलाफ नई चारशीट पेश की गई और इसके बाद नफीस, नसीम, इकबाल, सलीम, जमीर इनके खिलाफ नए से ट्राइल हुआ फिर गवाहों को कोड में बुलाना पड़ा इस बार 69 गवाहों ने कोड में बयान दिया ट्राइल चला, 2018 में एक और जो आरुपी है, सोहेल गनी, उसे गिरफ्तार कर लिया गया एक बार फिर ट्राइल रोपना पड़ा, इस मामने में एक और नहीं चारशीट पेश हुई, फिर से ट्राइल शुरू हुआ आखिर कार 104 गवाहों के बयान के बाद, 2024 के जुलाई महीने में इस पर आखिरी बहस हुई और 20 अगस्त को 6 दोश्यों को मरकाईद की सजा सुनाई गई इस तरह से कहें तो पुलिस की चू किया शायद चाला की, तब के दौर के हिसाफ से, इंसाफ की आस पर भारी पड़ी इसी एजमेर कार्ण पर एक फिल्म मनी थी, हाला के वो अलग-अलग बज़ों से उसकी रिलीस चलती रही, बाद में वो रिलीस भी हुई, लेकिन कोई बहुत बड़ा कमाल वो नहीं दिखा पाई अब इस सेक्स कांट पर फैसले के बाद शाहिद पीड़ों को भी सुकून मिले, लेकिन दाथ उन लड़कियों को देनी चाहिए, उनकी हिम्मत को दी जानी चाहिए, जो इतने रसूफदार दरिंदों के आगे उन्होंने हार नहीं मानी, हर पल वो तोड़ी जाती रही, सिस से आप क्याते हैं, उससे ये मामला शुरू हुआ, उसकी फोटो बनी, उस फोटो के जरिये फिर से उस लड़के को अपनी गर्फरेंड को लाने के लिए प्रेशराइस किया गया, फिर इसी तरह जब एक लड़की आई, तो उसे और अपनी सहिलियों को बलाने के लिए फोर एक गाड़ी हमेशा खड़ी रहती, जो कॉलेज से लड़कियों को उठा कर उस बंगले तक या कहे उस फॉर्म हाउस तक ले कर जाती, इसी तरह से ये खेल चलता रहता, लेकिन लैब में फोटो डेवलप होने गई, और वहां से जो जरॉक्स कॉपी निकली, री प्रिंट जिसे आप कहते हैं, री प्रिंट निकला और फिर इस मामले का खुलासा होता चला गया